हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं ये 25 फीट बाई 40 फीट का House Plan है। इसको हमने बहुत ही शानदार तरीके से डिजाइन किया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये दोस्तों यहाँ पे आपको पोर्च एरिया मिलता है जिससे इस घर को काफ़ी अच्छा लुक देता है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये House Plan है। तो सबसे पहले इसका हम पूरा डायमेंशन डिटेल आपको समझा देंगे, उसके बाद से हम आपको वन बाय वन करके सारे बेडरूम का, किचन का हाल, मतलब ए टू जेड चीज़ का डायमेंशन डिटेल भी दिखा देंगे। तो उम्मीद है ये House Plan आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आपको सिर्फ इतना करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, जिससे बेनिफिट ये होगा जब भी हम कोई न्यू वीडियो आपके लिए अपलोड करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन बेल में चला जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आपका घर का जो ये आगे का हिस्सा है, यानी ये वाला जो पोर्शन है, यही इस घर को चार चाँद लगा रहा है, यानी कि काफ़ी सुंदर बना रहा है। तो दोस्तों छोटे-छोटे चीज़ों को आपको ध्यान देना है जब आप घर बनवाएं, क्योंकि ज़िंदगी में हर व्यक्ति एक ही बार घर बनवाता है। तो इसके लिए सारी चीज़ों को अच्छे से समझना, उसके बाद से घर बनाना तो काफ़ी बेहतर रहेगा। ठीक है, आप यहाँ करने के बाद आप यहाँ पे एक बड़ा सा मेन डोर भी लगा सकते हैं अपने घर में, या ओपन भी रख सकते हैं। अगर ओपन रखना है तो यहाँ पे आपको दरवाज़ा के साथ साथ आपको यहाँ पर भी एक दरवाज़ा देना पड़ेगा, जिससे आपको छत पे जाने के लिए ये ओपन न रहे। ठीक है, तो ये सारा डिटेल देने के बाद अभी हम चलिए आपको डायमेंशन डिटेल पहले समझाएंगे, उसके बाद से सारा डिटेल हम आपको वन बाय वन करके हम समझाएंगे। तो दोस्तों ये आगे से लुक तो बहुत बेहतरीन लगेगा, और इसका हम जब रेलिंग बनाएंगे और छत लगाएंगे तो और भी शानदार ये House Plan दिखने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। ठीक है, तो चलिए वन बाय वन करके हम आपको सारा डिटेल दिखा देते हैं। अगर ये पीछे का बेडरूम की बात करें, देख सकते हैं ये आपको पीछे में बेडरूम मिलता है। तो अगर इसका हम डायमेंशन की बात करें तो देख सकते हैं ये आपको 10 फीट देख सकते हैं, ये आपकी ये लेंथ है जो 10 फीट की है। और अगर हम बात करें सॉरी यहाँ से लेके यहाँ तक का, ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक देख सकते हैं 9 फीट मिलता है। तो यानी 10 फीट बाई 9 फीट का ये वाला आपको बेडरूम देखने को मिल जाता है। ठीक है, ये आपका चिल्ड्रन रूम भी बोल सकते हैं क्योंकि छोटा है। ठीक है, ये आपका मास्टर बेडरूम इस साइड में मिलता है, देख सकते हैं काफ़ी बड़ा है और इससे आपको टॉयलेट अटैच भी है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं अगर इस तरीके से बात करें तो ये देख सकते हैं 10 फीट इसकी चौड़ाई है। अगर लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा सा ये सॉरी, ये इस तरीके से हम दिखाएंगे लंबाई, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, इसकी लंबाई की जब हम बात करते हैं देख सकते हैं ये ऊपर में आप यहाँ पे 10 फीट 8 इंच का आपको मिलता है। ये आपका मास्टर बेडरूम है, इससे आपका देख सकते हैं ये टॉयलेट कनेक्टेड है। ठीक है, अब हम बात करते हैं टॉयलेट की साइज़ क्या है। तो देख सकते हैं ये जो आपका टॉयलेट है ये आपका मिलता है 6 फीट 5 इंच के आसपास में, और इस साइड से जो बात करें इसकी चौड़ाई के तो 3 फीट 4 इंच के आसपास आपको इधर से आपको चौड़ाई देखने को मिल जाता है। और ये आपका जो छोटा सा है दोस्तों ये है ओ टी एस। ओ टी एस का रोल क्या है, यहाँ पे एक कट लगा देंगे, जैसे हम बता देते हैं, थोड़ा सा कट लगा कर आपको दिखा देते हैं जिससे आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको कट रहेगा। ठीक है, जिससे क्या होगा, ये देखिए इसका वेंटिलेशन प्रॉपर होता रहेगा। और इस साइड में भी आपको एक काफ़ी बड़ा सा लंबा सा यहाँ पे एक आपको विंडो मिलेगा, जिससे इस रूम का भी वेंटिलेशन, ये आपका जो मास्टर बेडरूम है इसका भी होता रहे। देखिए कुछ इस तरीके से। और इस साइड में जो आपका रूम है, यानी ये वाला छोटा वाला रूम जो है बेडरूम, ये वाला, ये वाला, तो इसके लिए भी हमको एक बनाना पड़ेगा यहाँ पे विंडोज के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक विंडोज के लिए ऐसे बना सकते हैं आप, और इसका इस तरीके से यहाँ पे कटिंग कर देंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है विंडोज का सेटअप। तो दोस्तों ये पीछे का आपका क्लियर हो गया। यहाँ पे आपको मिलता है ये वाला जो आपको है, ये कॉमन टॉयलेट है, ठीक है। कॉमन टॉयलेट आपको दिखाते हैं, इसकी डायमेंशन की बात करें अगर हम तो देख सकते हैं, अगर थोड़ा सा जूम कर देते हैं, जूम करने के बाद सॉरी ये आपको फिर से दिखाते हैं, एक मिनट। ये देख सकते हैं यहाँ से और यहाँ तक की बात करें तो देख सकते हैं चार फीट है, और यहाँ से ये कोना तक की बात करें तो सात फीट आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। सात फीट के आसपास है, थोड़ा सा कम हो गया, ठीक है। और ये आपको किचन की बात करें तो किचन आप देख सकते हैं आठ फीट चौड़ाई है इसकी, लंबाई की बात करें तो ग्यारह फीट, साढ़े सात आठ फीट यानी कि समझ लीजिए आठ बारह फीट के आसपास में ये इसकी चौड़ाई है। तो दोस्तों काफ़ी किचन काफ़ी बड़ा है, ठीक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो जो हॉल की बात करें तो देख सकते हैं हॉल भी आपको काफ़ी बड़ा सा हॉल मिलता है। तो हॉल की बात करें यहाँ से देख, देख सकते हैं, अगर आप यहाँ तक का डिस्टेंस देखेंगे, देख सकते हैं इधर किधर दिखा रहा, सॉरी मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला से ये आपको ये कॉर्नर के डिस्टेंस की बात करें तो देख सकते हैं सोलह फीट पाँच इंच के आसपास आपको आता है। तो यानी सोलह फीट पाँच इंच इसकी लंबाई है। और चौड़ाई की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक आप देख सकते हैं चौड़ाई इसकी ग्यारह फीट दस इंच यानी बारह फीट, यानी सोलह फीट बाई बारह फीट के आपको आसपास में आपको ये आपको यहाँ पे हॉल मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज है। और आपको इधर में मिलता है गेस्ट रूम। गेस्ट रूम के लिए आपको देख सकते हैं गेस्ट रूम है, और इसके नीचे से यहाँ पे देख सकते हैं एक टॉयलेट का भी सेटअप दिया गया है, जिससे क्या होगा ये घर का जो आ, कोई भी पर्सन आपका बाहर ही आएगा, ये इसके स्टेयर के नीचे जो आपका टॉयलेट रहेगा उसका यूज करेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ग्यारह फीट सात इंच का इसकी लंबाई है और नौ फीट एक इंच एक इंच की इसकी लंबाई है, ठीक है। तो ये हो गया आपका गेस्ट रूम। आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्किंग या बरामदा का भी सेटअप दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक का, सॉरी यहाँ से आपको यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो ग्यारह फीट पाँच इंच के आसपास आता है। और एक यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस की अगर हम बात करें देख सकते हैं बारह फीट आता है, ठीक है। ये होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे पोर्च एरिया भी दिया गया है। तो पोर्च एरिया की अगर हम बात करें तो देख सकते हैं यहाँ से यहीं तक की बात करें तो देख सकते हैं आठ फीट नौ इंच का है। और इसकी चौड़ाई की बात करें यहाँ से यहाँ तक केवल तो ये तेरह फीट के आसपास आता है। ठीक है, तो ये दोस्तों ये था इसका डायमेंशन डिटेल, ये सारा कुछ इसमें देख सकते हैं। चारों साइड से कॉलम कितना अच्छे प्रॉपर स्पेसिंग पे दिया गया है। अगर आपका साइड में खुद का प्लॉट है या आप दो फीट छोड़ रहे हैं तो इस तरीके से आप अपने सारे घर में विंडो का भी सेटअप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये House Plan बहुत ही शानदार है, ये हमें बहुत ही पसंद आया। ये House Plan देख सकते हैं। ये स्टेयर केस के सेटअप की बात करें तो आप देख सकते हैं स्टेयर केस के लिए आपको यहाँ से अगर यहाँ तक का बात करें तो देख सकते हैं छः फीट का डिस्टेंस दिया गया है। तो इसी तरीके का दोस्तों House Plan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। तो इसी के साथ वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।